IT के अंदर एक ट्रेंड बना हुआ है अभी इस वाले पार्ट से क्वेश्चन आने का, है ना, ठीक है, तो वो करते हैं एक्सरसाइज अभी डिस्कस कर लेंगे लास्ट में, अगर टाइम बचा तो कर लेंगे डिस्कस। तो आपने हेडिंग लिख ली है एनालिसिस ऑफ नोडल प्लेन, और ये भी दिस इज अ पार्ट, हाँ मैं अपलोड कर दूंगा। और ये भी, ये कहाँ से मिलेगा, ये आपको, ये किसका पार्ट है, ये Schrodinger, Schrodinger wave mechanical model, Schrodinger wave mechanical model का ये पार्ट है, ठीक है। आईआईटी की बात कर रहा हूँ, है ना, आईआईटी और JEE-MAIN वगैरह सभी में अभी ट्रेंड बना हुआ है, इसी, ये, इस वाले सेक्शन से क्वेश्चन आने का एक ट्रेंड बना हुआ है। आप चाहें तो प्रीवियस फाइव टू सिक्स ईयर के क्वेश्चन देख लो, ज़्यादा क्वेश्चन तुम्हें इसी तरफ से मिलेंगे, ठीक है। चलिए तो हम लोग बात करते हैं, आपको, अ, आपको मैंने एक साई फंक्शन के बारे में बताया था शुरुआत में, है ना, साई फंक्शन। अभी मैं सबके चैट बंद कर रहा हूँ, अभी कुछ नहीं चाहिए, है ना। साई फंक्शन के बारे में मैंने बताया था X Y Z, it is the, ये क्या था, ये एम्पलीट्यूड था, amplitude of standing wave of electron, ठीक है, ये था। फिर हमने एक साई स्क्वायर डिफाइन किया था, इसको हमने क्या बोला था, ये हमारा था प्रोबेबिलिटी डेंसिटी। ये क्या था, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी क्या था, probability of finding the electron, electron in unit volume, ठीक है। जैसे डेंसिटी होता है ना, mass density mass upon volume, ऐसी probability density probability upon volume हो जाएगा। तो प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करने का क्या तरीका होगा बोलो, प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करने का क्या तरीका होगा? सो प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट करने का जो तरीका होगा, probability of finding the electron, electron in dV volume कैसे दी जाएगी? आपको प्रोबेबिलिटी डेंसिटी को क्या करना है, आपको प्रोबेबिलिटी डेंसिटी को क्या करना होगा, प्रोबेबिलिटी डेंसिटी को वॉल्यूम से मल्टीप्लाई करना होगा। प्रोबेबिलिटी डेंसिटी क्या होता है? प्रोबेबिलिटी डेंसिटी होता है साई स्क्वायर और ये था डीवी। तो प्रोबेबिलिटी को पीआर से लिखा जाता है, पीआर मतलब R for radial, radial probability कहलाती है ना, ठीक है, साई स्क्वायर इंटू डीवी। अब डीवी कैसे लिया जाता है? डीवी के लिए मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे एक एक्स एक्सिस है, यहाँ पे एक वाई एक्सिस है और यहाँ पे एक जेड एक्सिस है। यहाँ से क्या होगा, इधर से आपने क्या किया, आर रेडियस का और डी आर थिकनेस का, है ना, डी आर थिकनेस का एक स्फेरिकल वॉल्यूम क्रिएट किया है ना। तो इस ये जो सेल बनती है ना, ये जो मैं जहाँ पे रेड कलर के डॉट्स बता रहा हूँ ना आपको, है ना, ये वाले, इसका वॉल्यूम जो है ना वो डीवी है। यहीं पे इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी ने है, ये कितने निकल के आता है, ये निकल के आता है four pi R square D R निकल के आता है। इस तरीके से किसी डिस्टेंस पर, मतलब किसी आर डिस्ट पे, उस पे जो है ना आर रेडियस के, आर रेडियस के स्फेरिकल सेल में, आर रेडियस की स्फेरिकल सेल में D R thickness, R radius और डी आर थिकनेस की स्फेरिकल सेल में इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की जो प्रोबेबिलिटी निकाली जाती है, इसको मैं अलग से नीले पेन से लिख देता हूँ, पी आर इक्वल टू, क्योंकि आर डिस्टेंस पे बात हो रही है तो ये डी वी हो जाता है। कभी कभी हम इसे रेडियल प्रोबेबिलिटी भी बोलते हैं, इसे क्या बोलते हैं, रेडियल प्रोबेबिलिटी भी बोलते हैं। इसे नोट करो पहले आप लोग, फिर मैं आपको और बताता हूँ सब चीज़ों के बारे में। इनके लिए तो रिपीट करो, जो मेरे स्टूडेंट हैं, पुराने स्टूडेंट जो हैं सिक्स वाले, उनको तो मैंने रिपीट हो गया होगा अब तक का। जो सेवन वाले हैं उनके लिए थोड़ा नया होगा ये चीज़, है ना, क्यों सेवन वालों के लिए नया होगा, सिक्स वालों का रिपीट हो गया, मैं थोड़ा पहले बता चुका हूँ इतना वाला पार्ट। यहाँ तक चैट ओपन किए, यहाँ तक सबको अगर कोई N P R no problem तो मैं आगे बढ़ूँ यहाँ से। आप लोग भी लिख लो, है ना, आप लोग भी लिख लो, जो ये है ना सिक्स वाले भी लिखेंगे, सिक्स वाले भी लिखेंगे, है ना। ये लीजिए, पहले यहाँ से लिखो। हाँ, एम्पलीट्यूड ऑफ स्टैंडिंग वेव लिखा है, गौतम क्या नाम है इसका। ये हो गया कंप्लीट ये वाला पेज, चलो यहाँ तक हो गया। देखो ठीक है। अब अगर तुम इसको बुक में देखना चाहते हो कि सर इसको बुक में दिखाओ, किसी किताब विताब में देखना चाहते हो ना, तो अपने पास उसका भी कोई टेंशन नहीं है, बुक का भी है। आज का फर्स्ट वर्ड क्या है, मतलब यहीं से स्टार्ट किया एनालिसिस ऑफ, है ना। स्टैंडिंग वेव जो होता है गिटार का, स्टैंडिंग वेव जो होता है वो गिटार का वेव होता है, है ना। स्टैंडिंग वेव जो होता है वो गिटार का वेव होता है, और वो गिटार का जो वेव है, यार कहाँ तुम लोग कभी टेलीग्राम पे उस दिन भेजा था ना, किस पे भेजा था नोट्स, मैं सोच रहा हूँ वो दिखा दूँ इन लोगों को भी। टेलीग्राम पे भेजा था ना नोट्स तुम लोगों को। Just give me one minute, ये नोट करो, मैं थोड़ा सा कुछ एक ढूंढ रहा हूँ, मैं अभी दो मिनट अभी आता हूँ वापस, है ना।
शिट यार, क्या कर रहे हो? वेट करना, वेट करना, कोई क्लास मत छोड़ना, वेट करो। यार तुम लोगों को टेलीग्राम पे भेजा तो था यार, वो चीज मुझे मिल क्यों नहीं रहा यार, मैं ढूंढ रहा हूँ, मिल क्यों नहीं रहा है। हाँ ये मिल गए, मिल गए, मिल गए, मिल गए, मिल गए, मिल गए। ये मैं भेज चुका हूँ आप लोगों को पहले, है ना। और कहाँ चला गया, ये है ना, नहीं ये नहीं है, ये मैंने भेजा हुआ है आप लोगों का ना, इसमें सारा कुछ लिखा हुआ है। ये देखो, जस्ट मेरे को ये समझाना था ये वाला पार्ट, ये जो आर रेडियस और डी आर थिकनेस में कैसे डीवी कैसे कैलकुलेट किया गया है, उसकी मुझे जैसे एक आपको कैलकुलेशन की फील देनी थी कि डीवी कैसे कैलकुलेट किया जाता है ना, वो मैं जस्ट फील देना चाह रहा था आपको। ये पूरा लिखा हुआ है इसके अंदर, है ना, ये पूरा, ये देखो पूरा डीवी वॉल्यूम निकाला गया है, ये कैंसिल आउट करके फाइनली हम लोग डीवी कितना निकाल के लाए हैं बोलो, हाँ four pi R square D R निकाल के लाए हैं, समझ में आया।
मतलब बड़ा वाला, बड़ा वाला जो आ, वो है वॉल्यूम है, वो उसकी रेडियस कितनी है, four R plus D R, और छोटे वाले की आर है, दोनों को माइनस कर लिया गया। ये वाला देख रहे हो, ये वाला डी आर कैसे निकाला गया, ये चीज डी आर देख रहे हो ना, है ना, पढ़ो क्या लिखा है, ये पढ़ो क्या लिखा है, volume of spherical shell of thickness D R, मिल रहा है वॉल्यूम आर, ठीक है। हाँ मैं दोबारा भेज दूंगा टेलीग्राम पे, कोई दिक्कत नहीं है। <coughs> ये समझ में आ रहा है ना पूरा, ये पूरा लिखा है रेडियल प्रोबेबिलिटी के बारे में, देखो पूरा लिखा हुआ है, पढ़ो नीचे लास्ट की लाइन पढ़ो क्या लिखा है, ये देखो लास्ट की लाइन बड़ी बड़ी अच्छी लाइन लिखी है, देखो पढ़ो। Radial probability density curve are between R versus R, whereas radial probability distribution curve which would be more useful between 4 pi r square r, है ना, ठीक है। टेलीग्राम ग्रुप नहीं है आप में, टेलीग्राम ग्रुप पे नहीं है लोग बाग, बताओ अभी भी नहीं है टेलीग्राम ग्रुप पे, क्या करोगे तुम लोग। चलो अब मैं आगे पढ़ा रहा हूँ, मैंने टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भेज दिया है, अब मैं आगे पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। चलो मैं आगे पढ़ाऊँ, है ना, ये मैं भेज दूंगा। जस्ट मुझे मुझे जस्ट डीवी की फील बतानी, देखो मेरा मकसद इसको दिखाना ये था कि आपको डीवी की फील आ जाए। मैंने डीवी फटाफट लिख दिया था, तो डीवी की फील आ जाए, है ना, डीवी कैसे निकाला जाएगा। तो डीवी निकालने का जो तरीका है, जो निकालने का तरीका था वो ये था कि जो four by three pi, four by three pi R, four by three pi R plus D R, जो बड़ी रेडियस है, minus four by three pi into R cube, इस तरीके से हो जाएगा। इसको फाइनली उन्होंने क्या बनाया, four pi R square D R बनाया हुआ है, ये चीज़ है, ठीक है। अब मैं आपको बताता हूँ कि अब मैं आपको ये बताता हूँ, व्हाट्सएप पे टेलीग्राम लिंक भेज दूंगा, अभी पढ़ो, अभी तुम लोग पढ़ो यार, है ना, फिर लेक्चर निकल जाएगा, थर्टी मिनट निकल गए हैं और अभी मैं पिछले ही बता रहा हूँ, है ना, ठीक है। अब चुप रहो, चुप रहो बिल्कुल, है ना। तो यहाँ तक कोई क्लियर नहीं है, क्लियर है सबको। प्रोबेबिलिटी पी आर जो है ना, रेडियल प्रोबेबिलिटी कहलाती है। रेडियल प्रोबेबिलिटी क्योंकि यहाँ पे आर वगैरह आ रहा है, ये सब आर आ रहा है ना, four pi R square D R वगैरह, ये सब आर का फंक्शन आ रहा है, तो ये रेडियल प्रोबेबिलिटी कहलाती है, ठीक है। अब मैं आपको एक एक टर्म बताता हूँ, that term is called nodal plane. क्या कहलाता है? Nodal plane. क्या क्या होता है नोडल प्लेन, बताओ। नोडल प्लेन क्या होते हैं, है ना, द प्लेन, नोडल प्लेन क्या होता है, पढ़ो। The plane at which, the plane at which at which probability probability of of finding the Probability of finding the electron is found to be zero. Probability of the plane at which probability of finding the electron is found to be zero, है ना। अरे यार तुम लोग स्टार्टिंग से बार बार स्टार्टिंग, देखो ये पहला पेज है, स्क्रीनशॉट लो, अब नहीं रुकूंगा, है ना, स्क्रीनशॉट लो, मजा नहीं आ रहा, फ्लो टूट रहा है बार बार, बार बार फ्लो टूट रहा है यार लेक्चर का, जल्दी करो। ये हो गया, ये हो गया ना सबका, अभी ये हो गया, यहाँ तक हो गया। कोई है भाई क्लास में जिसका रह गया हो यार, है ना, ठीक है। अब लिखा है the plane at which probability of finding the electron is found to be zero. एक ऐसा प्लेन जहां पे इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी जीरो होती है, मतलब वहां इलेक्ट्रॉन होता नहीं है, प्रोबेबिलिटी नहीं है मतलब वहां इलेक्ट्रॉन नहीं है, ठीक है ना। मतलब कुल मिला के ऐसा ही है, मान लो कि जैसे कोटा सिटी में मान लो कुछ एरियाज में इलेक्ट्रॉन रहते हैं, मतलब लोग रहते हैं, लेकिन जो कोटा सिटी का जो फॉरेस्ट है वहाँ लोग नहीं रहते, वहाँ पे इलेक्ट्रॉन के या लोगों के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या है, जीरो है। सो न्यूक्लियस के चारों ओर कुछ ऐसे जरूर प्लेन या स्पेस होते हैं जहाँ इलेक्ट्रॉन नहीं मिलता है, है ना, रिवर में नहीं मिलेगा, ठीक है, इस तरीके से। The plane at which probability of finding the electron is found to be zero, तो ऐसे प्लेन जहाँ पे इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी जीरो होती है, the plane at which probability of finding the electron is zero are called, है ना, या रिफर्ड एज, या रिफर्ड एज नोडल प्लेन, ठीक है, इनको हम नोडल प्लेन कहते हैं। अब नोडल प्लेन जो होते हैं वो दो तरीके के होते हैं, these are of two type, these are of two type, दो तरीके के होते हैं। एक होता है एंगुलर, एक होता है angular node oblique nodal plane, node भी बोलते हैं, नोडल प्लेन भी बोलते हैं। दूसरा होता है radial, radial node oblique nodal plane, इस तरीके से दो रहते हैं। इनके बारे में मैं आगे डिस्कस करूंगा, इनको भी आगे डिस्कस। नोडल प्लेन आपने समझ लिया, ठीक है। तो जहां पे इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी जीरो होती है वो नोडल प्लेन कहलाता है, और वो दो तरीके के होते हैं। चलो कोई बात नहीं। तो एक बात बताओ, अगर आपको ये पी आर की वैल्यू, अगर आप इफ पी आर कितना होता है, पी आर होता है psi square into four pi R square D R.
तो आप if we want we want P R equal to zero, मतलब इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या होगा, जीरो करना चाहते हैं। We want P R equal to zero, ये कहाँ पे मिलेगा तुमको, एट नोडल प्लेन। बोलो नोडल प्लेन पर पी आर इक्वल टू क्या मिलेगा, जीरो मिलेगा ना, प्रोबेबिलिटी ऑफ यस और नो, जस्ट टाइप यस, है ना। तो जीरो करने का क्या तरीका है बोलो, जीरो करने का क्या तरीका है? पहला तरीका, पहला मेथड क्या है, आप साई को जीरो कर दो। अगर साई जीरो होगा तो क्या होगा बोलो, साई जीरो होगा तो भी क्या होगा बोलो, तो भी पी आर जीरो होगा, इलेक्ट्रॉन के पाए प्रोबेबिलिटी जीरो होगी। या फिर आप क्या कर सकते हो, या फिर आप क्या कर सकते हो बोलो, आर जीरो कर सकते हो। आर जीरो होते ही डीवी जीरो हो जाएगा, क्यों, वॉल्यूम बनेगा ही नहीं। डीवी जीरो का मतलब है आप एक किसी इलेक्ट्रॉन किसी पॉइंट पर देखना चाह रहे हो, तो ध्यान देना किसी भी पॉइंट पर, ऐसे कोई पॉइंट अगर आपको दे दिया गया तो किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की जो प्रोबेबिलिटी होगी ना वो हमेशा जीरो होती है। क्योंकि ये जो ये जो आपका श्रोडिंगर वेव मैकेनिकल मॉडल है, इसमें हम किसी रीजन ऑफ एक छोटे से वॉल्यूम में, किसी रीजन ऑफ स्पेस में <coughs> इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी निकालते हैं। तो किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या होती है, जीरो होती है। किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी जो होती है वो क्या होती है बोलो, वो वो जीरो होती है, है ना। किसी आ, किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या आती है बोलो, वो जीरो आती है, है ना। बात समझ में आ रही है, है ना। तो इलेक्ट्रॉन पॉइंट पर नहीं, आपको जैसे न्यूक्लियस है तो न्यूक्लियस एक पॉइंट है, तो वहां पे इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या आएगी, जीरो ही आएगी। आपको जब भी इस इस वाले पार्ट पे श्रोडिंगर वेव मैकेनिकल मॉडल में जब भी आपको प्रोबेबिलिटी निकालनी है ना, तो आपको एक छोटा सा वॉल्यूम तो सिलेक्ट करना ही पड़ेगा, है ना। एक एक जगह बनानी पड़ेगी ऐसे करके ये वाली, उसमें जाके क्या होगा, उसमें अगर कोई कहता है डी आर जीरो कर दोगे तो स्फेरिकल सेल का जो थिकनेस है वो भी जीरो हो जाएगा, वहां भी इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी जीरो आ जाएगी। डी आर जीरो का मतलब आप आर जीरो कर दो या और आप डी आर जीरो कर दो, इन दोनों के केस में डी वी जीरो हो जाएगा। मानते हो, मानते हो ना? हाँ बोलो, डी आर को जीरो करो या डी आर को जीरो करो, इन दोनों केस में डी वी जीरो होगा। डी वी जीरो का मतलब आप पॉइंट की बात कर रहे हो, और पॉइंट पे पॉइंट पे इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या आएगी, जीरो आती है। तो नोडल प्लेन पर क्या होगा बोलो, तो नोडल प्लेन का फील आ रहा है, नोडल प्लेन पे इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या होगी, जीरो हो सकती है। नोडल प्लेन पे क्या साई फंक्शन जीरो होना चाहिए या नहीं होना चाहिए बताओ? हम्म क्योंकि डीवी तो हमारी चॉइस है यार, हम पॉइंट पे इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी क्यों निकालेंगे भाई? प्रोबेबिलिटी में दो चीजें हैं, समझो मेरी बात, इस पीआर के में दो चीजें हैं, साई स्क्वायर और डीवी। अब कोई कहे कि यार डीवी जीरो, डीवी यार बेवकूफी, डीवी क्यों जीरो करूंगा, डीवी जीरो क्यों करूंगा ये बताओ ना मेरे को। डीवी ये तो बेकार की बात है, प्रोबेबिलिटी निकालने जा रहे हो डीवी जीरो करो। डीवी पॉइंट पे तो पहले से पता है पॉइंट पे इलेक्ट्रॉन नहीं मिलेगा, it's a three dimensional model, आपको एक रीजन लेना पड़ेगा। तो आप इसका मतलब ये तो समझ रहे होगे, to get a nodal plane मतलब टू यहाँ पे क्या होगा, या एट द नोडल प्लेन क्या होगा बोलो, to get the nodal plane नहीं, to at the nodal plane क्या होगा, हम लोग कह सकते हैं at the nodal plane, at the nodal plane psi equal to zero होगा या नहीं होगा? Just type hundred percent if you are agreed, if you are agreed just type hundred percent, hundred percent, ठीक है, जीरो होगा। Ninety percent no, it is, it should be hundred percent, it should be hundred percent. Jhuri Lal है ना, अरे झूले लाल हंड्रेड परसेंट लिख, हंड्रेड परसेंट लिख, फिफ्टी परसेंट नहीं होगा ना, हंड्रेड परसेंट लिखना है ऐश्वर्य जैन, हंड्रेड परसेंट ही लिखना है, है ना। नोडल प्लेन पे साई क्या होगा बोलो? हाँ, साई जो होगा वो हंड्रेड परसेंट क्या होगा, जीरो हो जाएगा। साई इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या हो जाएगी, जीरो हो जाएगी, ठीक है। तो साई जीरो हो जाएगा तो अपने आप ही क्या होगा, साई जीरो होते ही क्या होगा, पी आर जीरो हो जाएगा। अब साई जीरो कैसे किया जाएगा उसको मैं आपको बताता हूँ, साई कैसे जीरो होता है। तो अभी तक मैं क्या करता था, जब भी मैं आ, साई फंक्शन लिखता था ऐसे करके, तो मैं आपको X axis, Y axis, Z axis ऐसे लिखा करता था, और यहाँ इस एक्सेस पे यहाँ जीरो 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 पर ओरिजिन है, यहाँ पे न्यूक्लियस हुआ करता था। यहाँ पे मैं साई लिखा करता था ऐसे करके एक्स वाई और जेड। ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट कहलाते हैं, पता है ना आपको Cartesian coordinate X Y Z पता है? X Y Z are the Cartesian coordinates, पता है ना आपको? यस पता है। कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में ये कहा जाता है, कार्टेशियन कोऑर्डिनेट में श्रोडिंगर वेव इक्वेशन पे काम करना, साई पे काम करना डिफिकल्ट होता है। तो इसको जो है ना, इसको जो है ना चेंज किया जाता है, किसमें भेजा जाता है, इसको भेजा जाता है स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में। कहाँ भेजा जाता है? स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में भेजा जाता है, ठीक है। स्फेरिकल कोऑर्डिनेट जो होते हैं they are called R theta phi, R theta phi कहलाता है। स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में जो होता है वो आर थीटा फाई। आप लोग काफी कम पढ़ते हो स्फेरिकल कोऑर्डिनेट को, पर आगे जाके इंजीनियरिंग में जरूर पढ़ोगे। तो आर थीटा फाई में होता है। अब आपको सर आर क्या होता है, तो आर जो होता है बेसिकली थीटा क्या है, फाई क्या है, इसके बारे में आपको समझाता हूँ। ये आपका एक्स एक्सिस है, ये आपका जेड एक्सिस है और ये आपका वाई एक्सिस है, ठीक है। नहीं यहाँ पे उल्टा है थोड़ा सा, रुक जाना रुक जाना रुक जाना। ये आपका वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है, है ना, स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में। ये आपका ओरिजिन है जहाँ पे न्यूक्लियस रखा हुआ है, है ना। यही भी आपका जीरो जीरो ही है एक तरह से, है ना। ये जीरो जीरो यहाँ लिखा नहीं जाता वैसे, क्योंकि तीनों चीज़ें जीरो नहीं है, आप ऐसे रखो। ये न्यूक्लियस, अरे यार ठीक है, ये न्यूक्लियस है ना। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आर रेडियस का ऐसे एक वेक्टर खी-, ये खींची जाती है आर रेडियस का, ठीक है, ठीक है, इस तरीके से ये हो जाएगा, है ना, यहाँ पे। और यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रॉप किया जाएगा ऐसे नीचे की तरफ एक्स वाई प्लेन में ना, एक्स वाई प्लेन में, ठीक है। और इधर से जो एंगल है, ये वाला जो एंगल है, ये एंगल क्या होगा, ये थीटा होता है। और यहाँ से जो एक, एक लाइन जो यहाँ पे, यहाँ पे पड़ी है ऐसे करके, आप अपने रूम के एक कॉर्नर पे खड़े हो जाइए, है ना, जहाँ दरवाजे वगैरह लगे हो, एक को-, एक कोने पे खड़े हो जाओ। एक एक्स, एक को तो आप एक्स एक्सिस मान लो, एक को वाई मान लो, और एक को ऊपर जो जाती हुई छत की तरफ जाती हुई एक्सेस है वो जेड मान लो। उस छत की तरफ जो जाती हुई एक्सेस है, जो जेड ऊपर की तरफ जा रही है, वहां से थीटा एंगल पर, थीटा एंगल पर आपका ये आ जाएगा, है ना। आर का मतलब है डिस्प्लेसमेंट, डिस्टेंस है, आर का मतलब है डिस्टेंस, है ना, है ना, ठीक है। तो उस वहां से परपेंडिकुलर <coughs> ड्रॉप करना, तो ऐसे फर्श पे गिरेगा, फर्श जो जहां पे आप बैठे होगे ना वहां फर्श पे गिरेगा, और उसको ये, ये ऐसे मिला देना, ऐसे करके मिला देना। ये जो एंगल आता है ये एंगल फाई होता है, ठीक है। सीधे सीधा फंडा ये, theta is the angle from, हाँ वैसे तो साइंटिफिक लैंग्वेज तो हम इसे डिस्प्लेसमेंट वेक्टर ही कहते हैं दिवाकर। अभी आप क्योंकि आप लोग इलेवेंथ वगैरह में आप भी डिस्टेंस डिस्टेंस मान लो, कोई दिक्कत नहीं, बट तो अगर आप सही जो है ना, it is a displacement है ना, it's a displacement, electron की वेव कितनी डिस्प्लेस हुई है, है ना, दो वो वाली बात है, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर आएगा, है ना, ठीक है, उस तरीके से चलता है। आर वेक्टर होता है यहाँ पे, है ना, आर थीटा फाई। तो बेसिकली मैं चाहता हूं कि आर को तो आप डिस्प्लेसमेंट मान लो, डिस्टेंस मान लो न्यूक्लियस से। मतलब एक कॉमन लैंग्वेज अगर आप यूज करना चाहते हैं तो आप you can take this language, है ना, कॉमन लैंग्वेज अगर आप यूज करना चाह रहे हो तो आर का मतलब आप डिस्टेंस ले लो, डिस्टेंस फ्रॉम न्यूक्लियस, ठीक है, और थीटा का मतलब है angle from Z axis, phi का मतलब है एंगल फ्रॉम एक्स एक्सिस। इतना, इतना याद कर सकते हो, इतना अभी आप, आप अपना काम चल जाएगा, तुम्हारा काम चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है ना। नहीं, स्फेरिकल किसी को समझना नहीं है, मैं समझा भी नहीं पाऊंगा। वेक्टर की नॉलेज आपको है नहीं, थ्री डी में आपको काम करना नहीं है। जब आपको थ्री डी पढ़ाई जाएगी मैथमेटिक्स वगैरह में, वहाँ आपको अपने आप आ जाएगा। मुझे कुछ समझाना नहीं है, किसी को कुछ समझना नहीं है यहाँ पे। मैंने बस ये समझ लो कि एक कोऑर्डिनेट सिस्टम से दूसरे कोऑर्डिनेट पे जाना है, है ना। एक कोऑर्डिनेट सिस्टम से दूसरे कोऑर्डिनेट सिस्टम पे जाना है। अभी बस आप इतना समझ लो कि ये आर डिस्ट है ना, ये जो कैसे कैसे जा रहा हूँ क्या क्या है बस वो मान लो, ठीक। तो क्या किया जाता है कि जो तुम्हारा साई फंक्शन था एक्स वाई जेड वाला, उसे शिफ्ट किया गया किसमें, आर थीटा फाई सिस्टम में ले गए। ये कार्ट ये कार्टेशियन कोऑर्डिनेट था, ये आपका स्फेरिकल कोऑर्डिनेट है। अब स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में भी क्या व्यवस्था है, स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में इस सिस्टम को आर थीटा फाई को, साई आर थीटा फाई को ऐसे लिखा जा सकता है। ये मेन बात जो सहूलियत अपने को मिली, मतलब कार्टेशियन कोऑर्डिनेट से स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में जाने में जो अपने को जो सबसे फायदा हुआ वो ये हुआ कि हम साई फंक्शन के दो टुकड़े कर पाए। क्या कर पाए? अगर कोई तुमसे ये कहता है कि हम कार्टेशियन कोऑर्डिनेट की जगह हम क्यों स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में जाएं, तो उसको यही वाली बात बताना कि आप साई फंक्शन के दो टुकड़े कर पाओगे, है ना। हाँ आज ही अपलोड हो जाएगी हेमेश्वर जी, है ना, आज ही। पहले सुनो, पहले सुनो, है ना, पहले अभी जो अभी हो ना अभी सुनो। आज चिंता इतना अच्छे से पढ़ाऊंगा कि आपको दोबारा देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप टेंशन मत लो, है ना, अच्छे से पढ़ाऊंगा ना, बढ़िया से पढ़ाऊंगा। तो अगर कोई मुझसे कहता, मतलब कभी तुमसे कोई पूछता है कि कार्टेशियन कोऑर्डिनेट से स्फेरिकल कोऑर्डिनेट में क्यों जा रहे हो, तो उसको क्या आंसर करोगे कि साई फंक्शन को दो पार्ट में तोड़ा जा सकता है। दो पार्ट में क्यों तोड़ रहा हूँ और दो पार्ट में तोड़ने का फायदा क्या है? ये जो आपको साई आर दिख रहा है ना, ये जो पार्ट होता है इसको हम लोग रेडियल पार्ट बोलते हैं साई का, radial part of psi, radial part of P S I psi, या ऐसे लिख दो radial part of psi, psi का रेडियल पार्ट है, साई का रेडियल पार्ट है। जहां पे आपको थीटा फाई दिख रहा है, ये वाला पार्ट होता है, ये होता है angular, angular part of psi, ठीक है, angular part of psi, angular part of psi, है ना, रेडियल पार्ट ऑफ साई और एंगुलर पार्ट ऑफ साई, है ना। रेडियल का मतलब क्या हो? रेडियल मतलब रेडियस समझते हैं, रेडियस दीवार का रेडियस क्या होता है, डिस्टेंस ही जैसी होती है ना, रेडियल का मतलब डिस्टेंस जैसा होता है ना। हाँ, तो रेडियल पार्ट जो है ना, मतलब रेडियल पार्ट क्या होता है, हाँ फ्रॉम सेंटर, सेंटर मतलब जहाँ न्यूक्लियस है। रेडियल पार्ट का मतलब है कि जो जो न्यूक्लियस है ना, न्यूक्लियस, रेडियल पार्ट न्यूक्लियस से इलेक्ट्रॉन की दूरी को बता रहा है, समझ रहे हो ना। मतलब जो वेव चल रही है ना इस तरीके से, जो ये न्यूक्लियस है, अब वेव यूं जो चल रही ना, तो वेव कितनी दूरी पे पहुंच रहा है, ये जो डिस्टेंस है ना, ये जो डिस्टेंस है ये कौन बता रहा है, दूरी कौन कौन गवर्न कर रहा है बताओ, और लिखो चैट में, दूरी कौन गवर्न कर रहा है, कौन सा पार्ट गवर्न कर रहा है साई का, साई का कौन सा पार्ट रेडियल पार्ट गवर्न कर रहा है। और जो वेव ऐसे ऐसे मुड़ रही है, जो ये वेव यूं यूं मुड़ रही है, ये कौन गवर्न कर रहा है? ये एंगुलर पार्ट गवर्न हो रहा है, ठीक है। तो वो दो पार्ट है, इसके दो पार्ट। अभी ठीक है, अभी समझ में आया? अभी समझ में आया कि नहीं आया? ये सुनो, आ गया समझ में? हाँ, ओके। अब एक बात बताओ, अगर साई को जीरो करना है तो मैं अगर ये बोलूं कि साई को जीरो करने के दो मेथड हैं, आप एग्री करते हो? साई को जीरो करने के दो मेथड है। यहां से हम देख सकते हैं, we can now we can see that there are two method to get psi r theta phi equal to zero. पहला मेथड बताओ, फर्स्ट मेथड बताओ, लिखो चैट में पहला मेथड क्या है, क्या जीरो कर दूं? रेडियल पार्ट जीरो कर दूं, यस। तो आप साई आर को जब जीरो करोगे equal to zero, that is radial part of psi equal to zero. Radial part को जीरो करोगे तो ओवरऑल साई जीरो हो जाएगा, है ना? ये हो जाएगा नहीं हो जाएगा? बोलो, हो जाएगा। तो जब रेडियल पार्ट जीरो होता है तो ओवरऑल साई जीरो होगा ना, तो फिर एक तो फिर एक नोडल प्लेन नहीं क्रिएट होगा? बोलो यार। अगर साई आर जीरो हो जाएगा तो रेडियल पार्ट जीरो हो जाएगा, तो अगर इनमें अगर यहाँ जीरो पुट कर दोगे ना, ये जो प्लेस है मैं अभी रेड पेन से मार्क करूंगा, देखो रेड पेन से अगर यहाँ जीरो पुट कर दोगे इस जगह पे तो ये वाला साई जीरो हो जाएगा। तो वहाँ पे जहाँ पे साई जीरो होगा वहाँ पे नोड होगा या नहीं होगा? नोड होगा या नहीं होगा? होगा, गुड। उस नोड का नाम क्या होगा? उस नोड का नाम क्या होगा? यस, उस नोड का नाम क्या होगा? अरे यार, हाँ yes, radial nodal plane, radial node. तो ये तो लिखा था मैंने कि कितने तरीके के नोड होते हैं, कितने तरीके के नोड लिखे थे? दो तरीके के, रेडियल और रेडियल और एंगुलर, रेडियल और एंगुलर। तो रेडियल नोड कब आएगा? जब रेडियल नोड कब आएगा? जब साई का, आगे लिखो, रेडियल नोड कब आएगा? जब साई का रेडियल पार्ट जीरो होगा। वेरी गुड, बहुत ही अच्छा बात, क्या बात है, मजा आ गया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो रेडियल नोड कब होगा? रेडियल नोड कब मिलेगा? रेडियल नोड तब मिलेगा जब साई का रेडियल पार्ट जीरो होगा। और एंगुलर नोड कब मिलेगा? जब साई का, जब साई का एंगुलर पार्ट जीरो होगा। मजा आया नहीं आया? हम्म, बोलो, ठीक है, आ गया बात समझ में, है ना? ठीक है, आ गया समझ में बात, है ना? ठीक है, तो दो तरीके से आप, दो तरीके से आपको नोडल प्लेन मिल सकते हैं, है ना, एंगुलर नोड और, तो अब क्या करोगे, है ना, ठीक है, तो that is radial part of the psi equal to zero, है ना। तो आपको यहाँ पे मैं बता दूं फिर एक बार रेडियल नोड क्या होता है, तो मैं आपको रेडियल नोड बता देता हूँ, है ना। Here we will get radial node, ठीक है, ओके, चलो अभी रुक जाओ, है ना, ओके। Now second method क्या है? सेकंड मेथड क्या है? सेकंड मेथड में जो हमारा क्या तरीका होगा, साई थीटा फाई जो था ना, इसको जीरो कर दो, ठीक है। तो क्या लिखोगे, that is, that is angular part of psi theta phi equal to zero, है ना, एंगुलर पार्ट जीरो हो जाएगा, है ना, part of psi, angular part of psi equal to zero, है ना। हियर वी विल गेट, बोलो, here we will get, get angular, मैं एंगुलर नोड लिख देता हूँ, आप चाहो तो नोडल प्लेन भी लिख सकते हैं, ठीक है। नाउ अब आप लोग डेफिनेशन जानना चाहोगे, हाँ, अब आपको मैं बताता हूँ सबसे पहले रेडियल नोड के बारे में, जैसे थोड़ा सा और फील दिलाता हूँ। लेट एग्जाम्पल के तौर पर, एग्जाम्पल के तौर पर मैंने क्या किया, एग्जाम्पल के तौर पे मैंने आपको एक साई फंक्शन दिया ऐसा, जिसमें लिखा था एक्स, जिसमें लिखा था R minus two sine theta, ऐसा लिखा था, ठीक है, ऐसा लिखा हुआ था। अब ये जो साई दिख रहा है ना आपको, इसको जीरो करने के कितने तरीके हैं? इस साई को जीरो करने के दो तरीके हैं। पहला तरीका बताएंगे आप मुझे? पहला तरीका बताएंगे आप मुझे? यस। तो आप क्या कर सकते हैं, पहला मेथड जो होगा, आप कहोगे सर पुट करो r equal to two, r equal to two, you will get psi equal to zero. तो r equal to to क्या रिप्रेजेंट करेगा? Two, let's say two is a pico, r is an picometre या नैनोमीटर, एंगस्ट्रॉम, कुछ भी कर लो। तो r इक्वल टू टू क्या बताएगा तुमको? R इक्वल टू टू क्या बताएगा? रेडियल नोड। रेडियल नोड का मतलब, r इक्वल टू टू का क्या मतलब है? न्यूक्लियस से, ये मान लो पिकोमीटर में है, टू पिकोमीटर, तो क्या बोलोगे न्यूक्लियस से कितनी डिस्टेंस पर, न्यूक्लियस से कितनी डिस्टेंस पर, टू पिकोमीटर पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी, इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी जीरो होगी, समझे? और किस डायरेक्शन में होगी? अगर ये न्यूक्लियस है, अगर ये न्यूक्लियस है तो इससे कित कौन सी डायरेक्शन में दो पिकोमीटर जाऊं मैं? अरे यार इस ये जो पॉइंट है ना, ये वाला जो पॉइंट है ना, ये जो पॉइंट दिख रहा है ना तुमको, ये वाला पॉइंट दो पिकोमीटर पे, यहाँ पे यार साई जीरो है, यहाँ साई जीरो। तुम यहाँ पे डीवी वॉल्यूम लो भी लोगे तो क्या फर्क पड़ेगा? तुम यहाँ डीवी वॉल्यूम लोगे भी तो भी क्या फर्क पड़ेगा, साई जीरो है भाई। हाँ, किसी भी डायरेक्शन में जाओ, किसी भी डायरेक्शन में जाओ दो पिकोमीटर, क्या फर्क पड़ता है? कहीं भी जाओ दो पिकोमीटर, क्या फर्क पड़ता है? तो ये क्या बन रहा है देखो, ऐसे करके जाओगे तो क्या होगा, ये न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस इधर जाओ उधर जाओ इधर जाओ इधर जाओ इधर जाओ, कहीं भी दो पिकोमीटर जाओ, क्या बन जाएगा? क्या बन, हाँ वन पिकोमीटर पे मिलेगा, एक स्फीयर बन जाएगा। इसीलिए क्या होता है रेडियल, हाँ रुको रुको अभी उस पर थीटा की बात नहीं कर रहा हूँ, बेटा बेटा मिनट, पहले आर की बात तो हो जाने तो पूरा। तो जो आर है, आर इक्वल टू टू जो है ना, it become it become a radial node, क्योंकि एक डिस्टेंस की वजह से, आर इक्वल टू की वजह से क्या हो रहा है, साई जीरो हो रहा है। तो क्या आप ये कह सकते हैं कि इस साई फंक्शन का ये वाला जो पार्ट है ये साई आर है, और ये वाला जो पार्ट है ये साई थीटा फाई है। इसमें कोई समस्या है आपको? इसमें कोई समस्या है? नहीं समस्या है। तो r इक्वल टू टू जब पुट कर दोगे, r इक्वल टू टू जब पुट कर दोगे, रेडियल नोड जब पुट कर दोगे, है ना, रेडियल नोड जब पुट कर दोगे तो वो रेडियल नोड बनेगा, और रेडियल नोड ही क्या हो जाएगा, स्फेरिकल हो जाएगा। स्फेरिकल क्योंकि स्फेरिकल क्योंकि हर डायरेक्शन में जाओगे ना आप तो पूरा का पूरा वो स्फेरिकल शेप का होगा, इसलिए रेडियल नोड का एक नाम बोला जाता है, स्फेरिकल नोड भी कहते हैं।
कैसे पता चला? आप आर रख रहे हैं ना, आर, आर तो रेडियस है ना अनुनय, आर बराबर दो रखने से आपका साई जीरो हुआ है ना, इसलिए रेडियल नोड माना जाएगा। डिस्प्लेसमेंट की वजह से जीरो हुआ है ना, आर की वजह से। अब कोई कहेगा इसका सेकंड मेथड क्या है, तो वो कहेगा थीटा की वैल्यू जीरो पुट कर दो, या थीटा कितना पुट कर दो, 180 डिग्री पुट कर दो। तो थीटा जब 180 डिग्री पुट करोगे तो उस समय भी साइन, साइन 180 डिग्री क्या आएगा बोलो, जीरो आएगा नहीं आएगा? हाँ, आर माइनस टू मैंने खुद से लिया एग्जाम्पल, जस्ट ये एग्जाम्पल मैंने खुद बनाया है, एग्जाम्पल मेरा बनाया हुआ है, एग्जाम्पल मेरा बनाया हुआ है, है ना, ठीक है। 90 तो मैक्सिमम 1 होता है यार, साइन 90 तो 1 होगा ना बेटा, 90 पे तो मैक्सिमम होता है ना साइन थीटा तो, ठीक है, ठीक है। तो 180 डिग्री पे जीरो हो जाएगा। तो अब अगर, हाँ, अब अगर थीटा पर अगर किसी एंगल की वजह से साई जीरो हो रहा है, साई जीरो हो रहा है लेकिन थीटा की वजह से जीरो हो रहा है, तो ये नोड कौन सा नोड माना जाएगा बोलो ना यार। एंगल की वजह से अगर जब अगर जीरो हो रहा है तो एंगुलर नोड माना जाएगा यार, बस सिंपल है। तो ये कौन सा नोड माना जाएगा बोलो, एंगुलर नोड माना जाएगा नहीं माना जाएगा? यस नो। Just type NPR if there is no problem, just type NPR. Super clear भी है, यस गुड, बहुत अच्छी बात है। ओके now अब हम लोग बात करते हैं कि रेडियल नोड की डेफिनेशन लिख देता हूं आपको, ठीक है। आप लिखिए a nodal plane, a nodal plane which exist at a, at a particular, अभी समझ लिया ना, कोई दिक्कत नहीं है ना, समझ लिया ना, सब समझाता रहा हूँ, ये सब मिल जाएगा तुमको, है ना, सब कुछ मिल जाएगा, अभी भेजता हूँ। A, a nodal plane which exists at a particular distance from nucleus but at all angle, it is also called, it is also called spherical node.
ठीक है ना। हम लोग बात करते हैं एंगुलर नोड की, नोट कर लो सब लोग। एंगुलर नोड किसकी वजह से आता था? थीटा जीरो होने की वजह से आता था। तो अब बस सिंपल लिखो, a nodal plane which exist at a at a particular, a nodal plane which exists at a particular angle, a nodal plane which exists at a particular angle but all but at all distance. एक एंगल होना चाहिए, मतलब डिस्टेंस न्यूक्लियस से कितनी दूरी पर होगी उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, but angle should be same. जो भी पॉइंट लोगे उसका जो थीटा आएगा या फाई आएगा वो जीरो होना, वो उसके हिसाब से सेम रहना चाहिए और साई का फंक्शन जीरो हो जाना चाहिए। ये आपका होता है एंगुलर नोड। <clears throat> तो आपको यहाँ, यहाँ तक कोई समस्या नहीं, रेडियल नोड, एंगुलर नोड वगैरह समझ में आ गया सब लोगों को? यस नो, कोई दिक्कत नहीं ना, है ना, ठीक है। अब आपको मैं बताता हूँ कि इनको कैलकुलेट कैसे करते हैं, है ना, कैलकुलेट करते हैं, है ना, ठीक है, कैसे करोगे लिखो next heading, calculation of, calculation of nodal plane, ठीक है। नहीं फील नहीं आया तो भाई गलत बात है, इससे, इससे अच्छा नहीं कर सकता हूँ मैं प्रियांशु, है ना, इससे अच्छा नहीं कर सकता हूँ। I, I did my, did my best, है ना, for as a 11th point of view I did my best, है ना। गलत बात है आपको फील नहीं आया तो, बाकी लोगों को तो आया है भाई, है ना। कितनों का आ गया फील, हम्म, कितनों का आ गया, जरा चैट पब्लिक कर देता हूँ मैं, लो भाई कर दो, कितनों का आ गया है फील देख लो। हम्म, काफी लोगों का अच्छा आ गया है, कोई दिक्कत नहीं है ना। I did my, I did my best यार, है ना, इतना, इतना सिंपल तरीके से चीज़ों को करते हुए निकला हूँ। क्या कोई चीज़ अगर आपको नहीं कनेक्ट कर रहे हैं तो आप मुझे पूछ लो प्लीज़, है ना, मैं अभी रुक जाता हूँ, है ना। क्या नाम था इनका, पीयूष का, मैं रुक जाता हूँ दो मिनट, पूछ लो मेरे से, बात कर लो, है ना, हैंड रेज करो, कोई दिक्कत हो पूछ लो मेरे से, कहाँ पे, कहाँ पे लैग कर रहे हो मैं बता दूंगा, है ना। बट खुद भी डिमोटिवेट मत हो, है ना।
क्योंकि मैं ऐसी लैंग्वेज यूज़ ही नहीं किया आपके क्लास में कि फालतू में आपको डाउट हो जाएगा, ऐसा मैंने कोई लैंग्वेज यूज़ ही नहीं किया है ना। चलो देखो, कुछ पूछना हो तो पूछ लो पीयूष, है ना, नहीं तो आगे बढ़े। कैलकुलेशन ऑफ नोडल प्लेन है ना, ये लास्ट एग्जाम्पल, यही तो सारा सारा खेल है लास्ट एग्जाम्पल का। लास्ट एग्जाम्पल में साई बराबर R minus two sine theta था, तो आर माइनस टू जो है ना उसमें डिस्प्लेसमेंट आर वेक्टर है, आर चीजें है, तो वो साई आर को रिप्रेजेंट कर रहा है, और साइन थीटा कॉस थीटा वाला वो किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, साई फाई थीटा, मतलब एंगल वाला। जहाँ पे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है, है ना, जहाँ पे ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है वो एंगुलर पार्ट है, और जहाँ पे आर वगैरह है वो रेडियल पार्ट है। रेडियल पार्ट के जीरो करने से भी साई जीरो होता है, और ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन वालों को भी जीरो करने से साई जीरो हो जाता है। तो अगर आर वाले पार्ट से अगर आप साई जीरो, साई को जीरो प्राप्त करते हैं, जो फर्स्ट मेथड था, तो रेडियल पार्ट वाला हो जाता है। और जो आ, जो अगर ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को जीरो करके अगर जीरो प्राप्त करते हैं तो वो एंगुलर वाला नोड हो जाता है। इस तरीके से दो एंगुलर नोड आते हैं। डीवी को हम जीरो क्यों नहीं लेते? डीवी जीरो क्यों लोगे आप? किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन की प्रोबेबिलिटी क्यों निकालोगे? किसी पॉइंट पर इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की प्रोबेबिलिटी पे क्यों कैलकुलेट करोगे? बात समझ में आ रही नहीं आ रही है? हम्म, ठीक है। हाँ, जो चीज वो तो जीरो ही होती है, उसे कैलकुलेट करके क्या कर लोगे, ये बात भी सही है। प्रियांशु अच्छी बात बोल रहा है कि सर वो तो जीरो ही होती है, तो उसको कैलकुलेट करके मतलब उसके बारे में तो पता ही है ना जीरो आएगा, क्या करोगे जान के, वो उधर काम करके क्या करोगे। जहां जीरो नहीं आती है वहां जानेंगे कुछ उसके, वहां तो कुछ कर सकते हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया है ना, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छे से समझ रहे हो तुम सब लोग, बहुत ही बढ़िया से है ना, बिल्कुल क्लास में बिल्कुल बने रहो। प्रेजेंस ऑफ माइंड सबका अच्छा चल रहा है, मजा आ रहा है पढ़ाने में भी और पढ़ने में भी। तो कैलकुलेशन ऑफ नोडल प्लेन में क्या होगा, देखो इसमें क्या होता है, इसमें पहला पॉइंट करो, टोटल नंबर ऑफ जो नोड्स दिए जाते हैं, टोटल नंबर ऑफ नोड्स या नोडल प्लेन, वो n माइनस वन से दिए जाते हैं। n यहाँ पे प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है ना, या ब्रैकेट लिख में लिख देना excluding one nodal plane at infinity.
Total number of nodes nodal plane equal to n minus one, excluding, excluding one nodal plane at infinity. ये क्या मतलब है? मतलब जो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर होता है, जैसे थ्री एस है और फाइव पी है, सिक्स एस, सिक्स डी है मान लो ऐसे, तो ये जो तीन है ना ये एन है, सबको पता है, ये भी एन है, ये भी एन है, ये भी पता है सबको, एन पता है, ये एन है नहीं है। तो जितनी प्रिंसिपल क्वांटम नंबर की वैल्यू होती है उतने ही नोड होते हैं, उतने ही नोडल प्लेन होते हैं, चांस की बात ये है, है ना, ये दैट कैन बी प्रूव्ड। लेकिन हमने यहाँ पे एक जो माइनस वन किया है ना, प्रिंसिपल क्वांटम नंबर में जो माइनस वन लगाया है वो किसकी वजह से लगाया है पता है ना आपको? किसके वजह से लगाया है? क्योंकि इलेक्ट्रॉन के इन्फिनिटी पे पाए जाने की प्रोबेबिलिटी हमेशा क्या आएगी, बोलो क्या आएगी, लिखो चैट में। इलेक्ट्रॉन के इन्फिनिटी डिस्टेंस पे पाए जाने की प्रोबेबिलिटी क्या है, जीरो आएगी। तो हम क्या कह सकते हैं कि हमेशा न्यूक्लियस से इन्फिनाइट डिस्टेंस पे एक नोडल प्लेन होगा या नहीं होगा? ये सुनो, होगा। तो वो वाला नोडल प्लेन हमने माइनस कर रखा है, वो वाला जो नोडल प्लेन है ना उसको अपन ने एन में एक नोडल प्लेन को, ये वाला जो वन है वो कौन वाला, कौन सा वन है, ये इन्फिनिटी वाला वन है। इन्फिनिटी पे जो नोडल प्लेन है ना, ठीक है ना, वो वाला अपन ने माइनस कर दिया है। सुन लिया सबने, इसीलिए हमने ब्रैकेट में लिखा है excluding one nodal plane at infinity, excluding one nodal plane at infinity. समझ में आ गई बात है ना, ठीक है। दूसरा लिखो आप लोग, दूसरा पॉइंट लिखो, total number of angular nodes जो होंगे वो क्या होंगे, एल होगा। L is azimuthal quantum number. Total number of angular nodes जो होगा वो क्या होगा, total number of angular nodes जो होगा वो क्या होगा, वो एल होगा। L is the azimuthal quantum number, है ना, L is the azimuthal quantum number होता है, से दिया जाता है। हम्म, तो बचा कौन, अब बचा कौन भाई, टोटल थे एन माइनस वन, उसमें एंगुलर कितने हैं एल, तो रेडियल कितने हो जाएंगे बताओ, लिखो चैट में। Total number of radial nodes कितने हो जाएंगे बोलो। यस, एन माइनस वन में से क्या करना, एल को माइनस कर लेना, ठीक है, या इसको रीअरेंज करके लिख लो N minus L minus one, ऐसे लिख लो।
हाँ, इलेक्ट्रॉन की जो स्टैंडिंग वेव मानी ना आयुष, इसने आयुष कह रहा है कि सर एन तो फाइनाइट लिया तो इनफाइनाइट पर देख सकते हैं क्या? जो आर है ना, आर है ना, वो इनफाइनाइट तक जाएगा बेटा, है ना, आर तो इनफाइनाइट तक जाएगा, है ना, आर जो होगा वो इनफाइनाइट तक जाएगा, है ना, उस तरीके से आर की वैल्यू तो इनफाइनाइट तक जाएगी, है ना। प्रोबेबिलिटी इलेक्ट्रॉन की पाए जाने की हर जगह मतलब क्या होगी, आप ऐसे सोच लो ना, जैसे आप आ, मेरा जो है ना, मेरा प्रोबेबिलिटी अभी कहाँ पर है, कोटा में है, लेकिन मेरा तो चांद पे पाए जाने का प्रोबेबिलिटी भी तो क्या है, हो सकता है ना। Can you calculate probability of DS sir at moon? कर सकते हैं कैलकुलेट? हाँ जीरो देखो आ गई, जीरो आ गई नहीं आ गई? हाँ तो जीरो भी तो वैल्यू ही है ना अल्टीमेटली, है कि नहीं? तो आप कहोगे सर वो इनफाइनाइट है ना, तो वहां तो जीरो आ गई ना प्रोबेबिलिटी, बस वैसे ही यहाँ पर भी है, ठीक है। फील आया नहीं आया बताओ, फील आया नहीं आ गया? आ गया ना फील, बोलो। हाँ आ गया, ठीक है। चलो अब हम लोग एक एक करके सभी ऑर्बिटल्स पे काम करते हैं ना, एक एक करके सभी ऑर्बिटल्स पे काम करते हैं। पहला हम लोग, ओ बैटरी कम हो गई। एन फाइनाइट होने से क्या फर्क पड़ता है ना, उससे क्या फर्क पड़ता है? इलेक्ट्रॉन तो सब जगह है ना, इलेक्ट्रॉन तो क्लाउड के फॉर्म में है, सब जगह ही है, है ना। इलेक्ट्रॉन तो कम है लेकिन सब जगह है ना, सर्टेनिटी से तो बोल नहीं सकते ना। वो वो सिचुएशन थोड़ी ना कि इलेक्ट्रॉन अपनी ऑर्बिट में घूम रहा है, ऐसा थोड़ी ना है, है ना। आईपैड पे पढ़ाते हैं, नहीं आई मैं बोर्ड पे भी पढ़ाता हूँ, है ना, लेकिन ये टॉपिक अभी जो जितना भी जो भी टॉपिक में इंफॉर्मेशन ज़्यादा है, लिखाना ज़्यादा है, वहाँ पे आईपैड ले लेता हूँ, जहाँ पे समझाना ज़्यादा है वहाँ पे बोर्ड ले लेता हूँ, ऐसा है। तो आप देख रहे हैं क्वांटम नंबर में मैंने बहुत सारा लिखाया है, इलेक्ट्रॉनिक कन्फ्यूजन मैंने बहुत सारा लिखाया है, कई सारे जहाँ पे लिखने का वाला कंटेंट ज़्यादा है वहाँ पे आईपैड ले लेता हूँ ताकि नोट्स वगैरह भी शेयर कर दूँ आपको, है ना, ऐसा होता है। ट्राई कर रहा हूँ, ट्राई कर रहा हूँ यशवंत भाई, कर रहा हूँ, पूरा करने का कोशिश है। अभी सांस भी नहीं ली है मैंने, फटाफट मैं कर ही रहा हूँ, है ना। चल भाई <coughs> चलो, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं एस सबसेल की, है ना।
S subshell की बात करते हैं, है ना, ठीक है। So will do the S subshell. So S subshell में क्या होगा, चाहे मैं वन एस लूँ या मैं टू एस ले लेता हूँ, मैं थ्री एस ले लेता हूँ, मैं फोर एस ले लेता हूँ और मैं फाइव एस ले लेता हूँ। इन सभी के लिए एल की वैल्यू क्या आने वाली है, लिखो बोर्ड पे, सॉरी चैट पे। एल का वैल्यू जीरो का क्या मतलब है, एल का वैल्यू जीरो का क्या मतलब है, एल क्या रिप्रेजेंट करता है, एल क्या रिप्रेजेंट करता है, एंगुलर नोड। तो आप कह सकते हैं कि S subshell, S subshell does not have, does not have angular node, yes और नो। एस सबसेल चाहे वन एस हो, चाहे टू एस हो, चाहे थ्री एस हो, चाहे फोर एस हो, चाहे फाइव एस हो, कोई भी हो, एस सबसेल का एंगुलर नोड नहीं होता है। फील आया? क्या मतलब हुआ इस बात का? एस सबसेल का एंगुलर नोड नहीं होता है, इस बात का क्या मीनिंग है? एस सबसेल का एंगुलर नोड नहीं हो क्या? Yes, we can not make angular part of psi equal to zero. बहुत ही बेस्ट आंसर दिया है यार आर्यन, मजा आ गया। इतना इतना अच्छा आंसर दिया है ना, मतलब इसका मतलब तुम्हें हर चीज बहुत अच्छे से समझ में आ रही है, और मुझे लगता नहीं कि तुमने पहले पढ़ी भी होगी, मतलब तुमने अब पढ़ा अभी है, है ना? पहले पढ़ा है क्या आर्यन, या अभी पढ़ा है? हम्म? बहुत मतलब बहुत ही मतलब एकदम एक एक वर्ड सही लिखा है तुमने, एकदम एक एक वन, मतलब एक भी चीज चेंज, मैं तुम्हारी लैंग्वेज ही लिख रहा हूँ, है ना, है ना, मैं वही लिख दूंगा जो तुमने लिख के भेजी है। वी, uh, क्या लिखा है, we can not, we can't make angular part of psi. हाँ, इसका मतलब है वी कैन नॉट मेक, वही लिखूंगा जो इसने लिखा है, angular part of psi equal to zero. बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अगर समझे एंगुलर पार्ट को हम जीरो नहीं कर सकते, और किसी भी चीज को अगर हम जीरो नहीं कर सकते तो हो सकता है वो कांस्टेंट भी हो जाए। हम्म, तो ये बात सही है कि आप देखोगे, मैं आपको भी दिखाऊंगा इसमें, आप पाएंगे कि S subshell have, S subshell have, have Constant angular part. आपका कोई भी बना रहा है, चाहे वो वन एस हो, चाहे टू एस हो, चाहे थ्री एस हो, चाहे फोर एस हो, कोई भी एस बना रहा है, सबका जो साई थीटा फाई होगा ना, वो वन अपॉन फोर पाई की पावर वन बाई टू होता है। ये होता है सबका, यही है सबका कांस्टेंट ही, इसमें है ही नहीं थीटा, ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन नहीं रखोगे क्या? साई थीटा फाई में ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन ही नहीं है यार, कुछ रख ही नहीं पाओगे। या सुनो बोलो, अगर S, S subshell does not have angular node, मतलब कि आप एंगुलर नोड कब आता है आयुष, एंगुलर नोड कब आता है, एंगुलर नोड कब आता है? जब साई का एंगुलर पार्ट जीरो होता है। और एंगुलर पार्ट आप जीरो नहीं कर सकते ना, एंगुलर नोड ही नहीं है। अगर एंगुलर नोड नहीं है तो क्या मतलब हुआ? अगर एंगुलर नोड नहीं है तो भाई एंगुलर नोड कब आता है? जब एंगुलर पार्ट जीरो होता है। अब एंगुलर नोड नहीं है तो इसका मतलब एंगुलर पार्ट जीरो नहीं होगा, उल्टा बोलो, एंगुलर पार्ट जीरो होता है तो एंगुलर नोड आता है। अब एंगुलर नोड नहीं है इसका मतलब एंगुलर पार्ट जीरो नहीं हो सकता। फिर आया नहीं आया आयुष? हाँ आ गया ना, आ गया ना समझ में, गुड। अब एक, एक इंफॉर्मेशन हम आपको और बता रहे हैं कि इसका एंगुलर पार्ट क्या होता है, कांस्टेंट होता है। एंगुलर पार्ट जो होता है ना, एस और एस सबसेल का जो एंगुलर पार्ट होता है वो कांस्टेंट होता है। एस सबसेल का जो एंगुलर पार्ट होता है ना वो कांस्टेंट होता है। हम्म, एंगुलर पार्ट जीरो नहीं हो सकता है ना। साई जीरो करने के लिए आप सुनो मेरी बात, इसका ये मतलब है, आ, साई जीरो करने के लिए आप दिवाकर एंगुलर पार्ट को हाथ नहीं लगा सकते। आपके पास एक ही मेथड बचा साई को जीरो करने का, कौन सा? हम्म, हम्म, हाँ ये दिख रहा है आपको, ये दिख रहा है ना, ये दिख रहा है, देखो क्या लिखा है, पढ़ो ऊपर में, wave function of one s atomic orbital of H. हाँ रेडियल पार्ट, केवल आप रेडियल पार्ट से ही साई को जीरो कर सकते हैं एस ऑर्बिटल के केस में, है ना। Yes, radial part has to be zero for S subshell. बहुत ही बढ़िया हर्षित, है ना। एस ऑर्बिटल का अगर आपको साई जीरो करना है तो आप रेडियल पार्ट से जीरो कर सकते हो, एंगुलर पार्ट से जीरो नहीं कर सकते। आप ये भी सोच, अगर मैं एक स्टेटमेंट देखता हूँ, बोलता हूँ आपको, बताना ये सही है कि नहीं है, कि S subshell, S subshell does not have trigonometric functions. The psi function of S subshell does not have trigonometric functions. Yes, trigonometric function नहीं होते हैं, है ना। Sine theta cos, sine theta cos theta tan theta, ये सब नहीं होते हैं एस सबसेल के केस में। ये लिखा हुआ, ये लिखा हुआ, ये दिख रहा है, Y theta phi one upon दिख रहा है ना, दिख रहा है सब लोगों को, देख लिया सब लोगों ने, है ना, ठीक है। और इसमें ये इसका रेडियल पार्ट है, रेडियल के पार्ट कैसा दिख रहा है, ई की पावर में दिखाई दे रहा है, ई की पावर माइनस सिग्मा दिख रहा है। हम्म हम्म ये इसका रेडियल पार्ट है ना, आगे बताएंगे आपको। चलो आगे चलें, ठीक है। अब एक काम करो, अब एक काम करो, अब आप रेडियल नोड की बात करते हैं, रेडियल नोड, अरे यार, अब एक काम करो कि हम लोग बात करते हैं radial nodes for S subshell. तो वन एस की बात करोगे ना, तो वन एस में एल इक्वल टू जीरो है, N minus L minus one निकाल के देखो तो एन का वैल्यू वन, एल का जीरो वन, तो जीरो आ रहा है। तो यहाँ पे एल भी जीरो मतलब एंगुलर नोड भी जीरो है, और यहाँ पे रेडियल नोड भी जीरो है, तो एंग, एंगुलर नोड भी जीरो है और रेडियल नोड भी जीरो है, रेडियल नोड भी जीरो है, ठीक है। एंगुलर नोड भी जीरो और रेडियल नोड भी जीरो है, ठीक है। क्या मतलब इस बात का? एंगुलर नोड तो तुमको मैं पहले ही समझा चुका हूँ कि एस सबसेल में एंगुलर नोड होता ही नहीं है, क्योंकि एंगुलर पार्ट उसका कैसा रहता है बोलो, ये लिखा है मैंने, S subshell have constant angular part. लेकिन अगर रेडियल नोड जीरो आ रहा है किसमें, वन एस में, जरा टू एस में देख लो, टू एस का एल जीरो आएगा, लेकिन जब आप n minus L minus one निकालोगे तो एन का वैल्यू है दो, एल का वैल्यू है जीरो और माइनस वन तो वन आ जाएगा।
इसका रेडियल पार्ट कितना आएगा, one radial node zero one zero ना वन आ जाएगा। यही काम आप थ्री एस के लिए करके देख लो, तो एल जीरो आएगा, लेकिन N minus L minus one कितना आएगा, तीन माइनस जीरो माइनस वन कितना आएगा, दो आएगा। ये जो रेडियल नोड, अब तो एक बात बताओ, सबसे पहली बात ये बताओ कि एस सबसेल में रेडियल नोड होता है या नहीं होता है? रे, हाँ, radial node, radial node S subshell में रेडियल नोड नहीं होते हैं? हाँ होते हैं, केवल किस में नहीं होते हैं रेडियल नोड? रेडियल नोड और एंगुलर नोड दोनों किस में नहीं होते हैं? वन एस में नहीं होते हैं, है ना, वन एस में नहीं होते हैं, ठीक है, वन एस में नहीं होते हैं। बाकी सब में क्या है? तो बाकी सब में क्या होगा बोलो, है ना, बाकी सब में क्या होगा? Two S, three S, four S वगैरह में क्या होगा? होगा रेडियल नोड, है ना। एंगुलर नोड नहीं होंगे, रेडियल नोड तो होंगे। अब रेडियल नोड एक या दो का क्या मतलब है और जीरो का क्या मतलब है? तो अगर रेडियल नोड जीरो है तो यहां पे क्या बोलोगे? Psi one S graph, psi one S graph क्या होगा बोलो? Will not be zero. Psi one S graph, graph will not be zero for any value of R. R की किसी भी वैल्यू के लिए साई वन एस का ग्राफ जीरो नहीं होगा, ठीक है। और इसका जब हम ग्राफ भी देखते हैं ना वन एस वाले का, साई वन एस का जब ग्राफ देखते हैं ना आर के साथ, तो ग्राफ ऊपर से आता है नीचे की तरफ ऐसे और इन्फिनिटी को चला जाता है। यहाँ पे न्यूक्लियस है, न्यूक्लियस के पास पाए जाने की प्रोबेबिलिटी वन एस वालों की मैक्सिमम होती है, इसलिए साई का वैल्यू मैक्सिमम है। फील आया कि नहीं? फील आया कि नहीं? हाँ? अब हम आपको ये सिखाते हैं कैसे बनाया ये, कैसे बनाया ये मैंने यहाँ से बनाया है। ये देख रहे हो आप लोग, ये वाला ई की पावर माइनस में ग्राफ दिख रहा है आपको? ई की पावर का ग्राफ ऐसे ही गिरता है ऊपर से नीचे, अभी पता चलेगा हर्षित, अभी पता चलेगा, बताता हूँ। यस, ये एक्सपोनेंशियल है। एक्सपोनेंशियल वाला जो होता है इन्फिनिटी पे जीरो होता है। एक्सपोनेंशियल वाला इन्फिनिटी पर ही स्टार्ट से क्या होता है, जीरो होता है। ठीक है, चले आगे देखो जरा और देखो, अभी और बताते हैं और क्लियर होगा, और क्लियर होगा। एक काम करता हूँ थोड़ी देर के लिए ये मैं हटा देता हूँ, अभी ये मैं हटा रहा हूँ, थ्री एस मैं हटा रहा हूँ, है ना, ये मैं हटा रहा हूँ, मैं केवल टू एस की बात कर रहा हूँ। टू एस में कितने रेडियल नोड है? टू एस में कितने रेडियल नोड है? एक, एक रेडियल नोड है। तो इसका मतलब है कि साई फंक्शन जीरो हो सकता है, नहीं हो सकता है? हो सकता है। आर की कितनी वैल्यू के लिए? आर की कितनी वैल्यू के लिए? एक वैल्यू के लिए, है ना। तो इसमें कुछ ऐसा होगा, मतलब जैसे साई टू एस जो होगा ऐसे कुछ होगा, आर माइनस टू ऐसे करके कुछ होगा उसमें, ऐसे आर माइनस टू करके इस तरीके से कुछ होगा। यहाँ कुछ और फंक्शन होगा, ई की पावर माइनस में कुछ होगा, लेकिन ऐसा कुछ होगा आर माइनस, ताकि आर की वैल्यू एक वैल्यू पुट करो, आप पुट करोगे क्या आर इक्वल टू टू, तो आर इक्वल टू टू पे जाके क्या होगा, साई जीरो हो जाएगा। इसीलिए क्या होता है, इसीलिए जब आप वन एस का ग्राफ देखते हो, सॉरी टू एस का ग्राफ देखते हो साई फंक्शन के, टू एस का ग्राफ मैं बनाऊंगा, टू एस का ग्राफ ऊपर से स्टार्ट करता है, नीचे जाता है, आर एक्स एक्सिस को एक जगह पे कट करता है, करेगा ना कट, या सुनो, कट करने के बाद नीचे जाता है लेकिन ऊपर नहीं आता है, ऐसे चला जाएगा इन्फिनिटी पे। ये जो है ना, ये ये जो डिस्टेंस होगी ना आर वन, है ना, R equal to R one, यही क्या बताएगा, यही रेडियल नोड बताएगा। ठीक है, फील आया तो बोलो एस सी आर, फील आया तो बोलो एस सी आर। आ रहा बात समझ में, है ना, इस तरीके से रहेगा, है ना। तो तुमको ग्राफ, तुमको ग्राफ बनाने नहीं है, ग्राफ बनाने नहीं, ग्राफ का प्रिडिक्शन करना है, ग्राफ का प्रिडिक्शन करना है, ठीक है। हाँ, ये डिस्टेंस फिक्स होगी, ऐसा नली, ये डिस्टेंस फिक्स होता है, ये डिस्टेंस फिक्स होता है। यस श्रेयांश, क्या पूछ रहा है बेटा? एससीआर का मतलब सुपर क्लियर, रंजीत, एससीआर का मतलब सुपर क्लियर। हाँ बोलो श्रेयांश एंड प्रियांशु, क्या कह रहे हो?
साई के नीचे क्या लिखा है?
हैं
साई के बगल से सर।
यार, आवाज नहीं समझ में आ रही, क्या हो गया?
साई के बगल से क्या लिखा है sir?
Two S, two S, two S,
I two S.
Psi two S, हाँ टू एस का ही बारे में डिस्कशन चल रहा है ना, है ना।
सर वो जो ग्राफ लिखा नहीं है, साई टू एस ग्राफ है ना वो?
हाँ
ओके सर।
ये तो जस्ट मैं समझाने के लिए किया हूँ ये वाला पार्ट, ये तो आपको नहीं करना है, तो समझाने के लिए था, है ना। ये समझाने के लिए, इसको नहीं करना, इसको हटा दो, जस्ट समझाने के लिए कर रहा था, है ना। ये तो बेकार है। अब मैं आपको दिखा देता हूँ उसको जरा। आप एस का ग्राफ देखो, टू एस का ग्राफ देखो, यहाँ पे टू एस का ग्राफ दिया हुआ है, कहीं पे होगा, यहाँ पे था। ये टू एस का ग्राफ दिख रहा है आप लोगों को? ये टू एस का, यहाँ ब्रैकेट में क्या लिखा हुआ है पढ़ो, टू माई सिग्मा लिखा हुआ है ना। क्या इस ब्रैकेट की वजह से साई जो ब्रैकेट में जो लिखा हुआ है इसकी वजह से टू एस का ग्राफ जीरो किया जा सकता है, नहीं किया जा सकता है? बाकी तो ई की पावर में है, तो ई की पावर तो जीरो होगा नहीं। ये जो ब्रैकेट में जो लिखा है ना, कितना पुट करोगे बोलो, कितना पुट करोगे साई का वैल्यू, सॉरी are का वैल्यू कितना पुट करोगे? हम्म, two by two by sigma, है ना, टू बाई सिग्मा, सिग्मा एक कांस्टेंट है, सिग्मा एक कांस्टेंट है, two by sigma. Sir zero नहीं आएगा, क्या नहीं जीरो आएगा, क्या जीरो नहीं आएगा ऐश्वर्य जैन, क्या जीरो नहीं आएगा, क्यों नहीं होगा? जब आप जब ब्रैकेट को उठा के जीरो पुट कर दो ना, क्या दिक्कत है? ब्रैकेट को उठा के जीरो पुट कर दो। ये सिग्मा भी है, रो भी, कभी कुछ लोग रो लिख देते हैं, कुछ लोग सिग्मा, ये रो है, है ना, रो की वैल्यू है, सिग्मा, सिग्मा भी लिखा मिलता है, सिग्मा ये, ये और सिग्मा या रो की वैल्यू ये है टू जेड बाई, है ना, इस तरीके से। आ गया फील समझ में आ गया है ना। चलो अब एक काम करो, अब आप थ्री एस पे काम करो। थ्री एस पे आप खुद मुझे बताते जाना, थ्री एस का एंगुलर नोड कितना होगा? जीरो। रेडियल नोड कितना होगा? ये दो रेडियल नोड का क्या मीनिंग है? दो रेडियल नोड का क्या मीनिंग है, कौन बताएगा? हैंड रेज करके बताओ, हैंड रेज करके मैं पूछूंगा। दो बार कट, बिल्कुल सही, दो बार कट करे, अब तो बता ही दिया, रहने दो। दो बार कट करेगा, सही बात है, दो बार तो कट करेगा। और जो इसका साई फंक्शन होगा उसमें क्या होगा? उसमें आर के रिस्पेक्ट में क्या बनेगी? आर के रिस्पेक्ट में क्या बनेगी?
एक ही आर वन है और यहाँ तक का एक are to है। यस हर्षित, आर के रिस्पेक्ट में यहाँ पे क्वाड्रेटिक होगी, आर के रिस्पेक्ट में यहाँ पे क्वाड्रेटिक होगी। दिखाऊं? देखो ये है, दिख रही है, ये थ्री एस का ग्राफ है। मजा आया देख के? देखो दिख रही है, six minus six sigma R, sigma R का होल स्क्वायर दिख रहा है। हम्म, तो आर दो जगह क्या करेगा, जीरो हो जाएगा। या सुनो, हम्म, ग्राफ नीचे जाने के बाद जब ऊपर नहीं आएगा तो कट नहीं करेगा भाई। अगर आपको एक पॉइंट पे कट कराना, मैथमेटिक्स में बताया जाता होगा ना, मैथमेटिक्स में बताते हैं ना, रूट वगैरह जब पढ़ाते हैं, अगर एक बार कट किया ना ग्राफ एक्स एक्सिस को, अगर आपको एक ही रूट दिखाना है तो एक ही बार कट कराना, ऊपर मत लाना, क्योंकि अगर ऊपर लाओगे तो दो जगह कट करेगा। अंश, बात समझ में आ रही है? तो दो जगह कट करेगा तो दो रूट हो जाएंगे बेटा, है ना। इसीलिए क्या था कि टू एस में, टू एस में अपने पास रेडियल नोड कितने थे, एक ही थे, तो वो अपन ने क्या किया, एक ही बार करनी, एक बार नीचे तो भेज दा, ऊपर नहीं लाए। ऊपर कब लाए, थ्री एस में लाए। आर वन are to क्या है, डिस्टेंसेस होंगी। आर वन are to जो होंगी वो डिस्टेंसेस होंगी। जब आप इसको सॉल्व करोगे, इसको सॉल्व करोगे ना बच्चा, कौन पूछ रहा है आर वन are to कौन है, श्रेयांश। इसको जब इस क्वाड्रेटिक को सॉल्व करोगे तो आर वन are to के दो वैल्यू मिल जाएंगे, दो रूट मिल जाएंगे, वही आर वन are to होंगे। श्रेयांश क्लियर हो गया? हम्म, बोर्ड वगैरह में तो नहीं आता है, कोई दिक्कत नहीं है। मजा आया है ना? यहाँ पे इसको कर लो तो आपको आर वन मिल जाएगा ये वाले का, ठीक है। हाँ यार, अब तो पी का तो हो ही नहीं पाएगा, दो मिनट में तभी तो नहीं हो पाएगा।
ठीक है, चलो आज यहीं तक रखते हैं। कर रहा हूँ यार, कर रहा हूँ, अच्छे से कर दूंगा तुम लोगों का। देखो है ना, कंटेंट तो देखो है, ऐसा तो है नहीं भले मैं लेट वेट हो जाऊँ जो भी है, लेकिन जब मैं पढ़ाना चालू करता हूँ तो फिर मैं पूरे टाइम पढ़ाता रहता हूँ, है ना। कर रहा हूँ बेटा, कर रहा हूँ, ख़त्म कर रहा हूँ फिर चैप्टर। बड़ा चैप्टर है, सुनिए ना, बड़ा चैप्टर है बेटा, है ना, टाइम लगता है इस चैप्टर में ना, बड़ा चैप्टर है। नहीं, इक्वेशन की ज़रूरत नहीं है आपको, इक्वेशन की ज़रूरत नहीं है, मैं आपको भेज दूंगा। वैसे तो मैं दे दूंगा ये वाला जो मैं आपको दिखाया था प्रिंट आउट, मैं दे दूंगा। हाँ, नोट्स में भेजता हूँ आपको, अभी भेजता हूँ, नोट्स में भेजता हूँ आपको ना, नोट्स भेज दे रहा हूँ। पिछले तो सारे नोट्स मैं भेज चुका हूँ ना, पिछले सभी नोट्स भेजे जा चुके हैं आपको, पिछले सारे नोट्स भेजे जा चुके हैं ना। अरे यार ये तो हैंग कर गया। हाँ, मैं ऑथेंटिक पढ़ाता हूँ, इसमें कोई शक की बात नहीं, कोई चीज़ हवा में नहीं, कुछ नहीं है ना, बिल्कुल जो किताब में लिखी है बिल्कुल एक एक चीज़ वेरीफाई करके पढ़ाता हूँ। कोशिश यही रहती है कि, है ना।